आईसीसी क्रिकेट पुरस्कार 2024 प्रदान कर दिए गए हैं। पुरुष वर्ग में वर्ष का सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर किसे चुना गया है? पैट कमिंस को। ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी हैं, कप्तान हैं। सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी इनको प्रदान की गई। वर्ष का सर्वश्रेष्ठ टेस्ट, टेस्ट क्रिकेटर किसको चुना गया? उस्मान ख्वाजा को, ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर हैं। वर्ष का सर्वश्रेष्ठ वनडे क्रिकेटर विराट कोहली भारत के हैं। वर्ष का सर्वश्रेष्ठ टी ट्वेंटी क्रिकेटर लगातार दूसरी बार सूर्य कुमार यादव बने हैं। और वर्ष के सर्वश्रेष्ठ उभरते क्रिकेटर कौन बने हैं? रचिन रविंद्र न्यूजीलैंड के क्रिकेटर हैं। महिलाओं में देखें तो सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर का Rachael Heyhoe Flint trophy Nat Sciver Brunt को दिया गया, इंग्लैंड की ऑलराउंडर हैं। वहीं सर्वश्रेष्ठ वनडे क्रिकेटर महिला श्रेणी में चमारी अटापट्टू को श्रीलंका की खिलाड़ी हैं। सर्वश्रेष्ठ टी ट्वेंटी क्रिकेटर महिलाओं की श्रेणी में हेली मैथ्यूज को दिया गया, वेस्ट इंडीज की खिलाड़ी हैं। ICC umpire of the year Richard Illingworth को इंग्लैंड के अंपायर हैं, इनको चुना गया। Spirit of cricket award Zimbabwe की टीम को दिया गया। आईसीसी टेस्ट टीम का जो गठन हुआ उसका कप्तान पैट कमिंस को चुना गया। आईसीसी वनडे टीम का कप्तान रोहित शर्मा को चुना गया। वहीं आईसीसी टी ट्वेंटी टीम का कप्तान सूर्य कुमार यादव को चुना गया। सर्वोच्च न्यायालय ने हाल ही में अपनी हीरक जयंती समारोह मनाई है, पचहत्तर वर्ष पूरे किए हैं। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने इसमें भाग लिया है। नीतीश कुमार ने नौवीं बार बिहार के चीफ मिनिस्टर पद की शपथ ली। इसके साथ ही बीजेपी के सम्राट चौधरी और विजय सिंह डिप्टी सीएम बने हैं। एनए मर्स्क, ये क्या है? या एनए मार्सेक भी इसको कहा जाता है। अगर हिंदी में आएगा तो इस तरीके से आएगा, थोड़ा सा देखिएगा, ध्यान रखिएगा, ये प्रश्न आ सकता है, इस तरह के प्रश्न पूछते हैं। एनए मार्सेक इस तरह से आएगा, ठीक है, मार्सेक या मार्सक या मार्सेक आएगा। तो ये क्या है? मार्सक कंपनी के द्वारा दक्षिण कोरिया में निर्मित हरित हाइड्रोजन से प्राप्त जो ग्रीन मेथेनॉल है उससे संचालित दुनिया का सबसे बड़ा कंटेनर पोत है। क्या नाम है? एनए मार्सक। इसको शुरू किया गया है। बदायूं उत्तर प्रदेश, आपको बता दें बदायूं जो जिला है उस सर्वाधिक जिलों को या जिलों की सीमा को स्पर्श करने वाला यह जिला है। नौ जिले इससे सटे हैं या इसकी सीमा से स्पर्श करते हैं। उत्तर प्रदेश का सबसे ज्यादा जिलों को टच करने वाला यह जिला है। चीफ मिनिस्टर के द्वारा एचपीसीएल के अग्रणी बायोमास आधारित संपीड़ित बायोगैस सीबीजी संयंत्र का उद्घाटन यहाँ पर किया गया। कहाँ? बदायूं में।
Ajit Mishra freedom of the city of London पुरस्कार, प्रतिष्ठित पुरस्कार इनको प्रदान किया गया अजीत मिश्रा को। नाओरेम रोशिबिना देवी भारतीय वुशु खिलाड़ी हैं। अंतर्राष्ट्रीय वुशु महासंघ के द्वारा वर्ष की सर्वश्रेष्ठ महिला वुशु खिलाड़ी नामित की गई हैं। पर्वतमाला कार्यक्रम नितिन गडकरी के द्वारा अगले पाँच वर्षों में 200 से अधिक रोपवे परियोजनाओं के लिए घोषित ये योजना है। क्या नाम है? पर्वतमाला। रोपवे परियोजनाएँ इसके माध्यम से संचालित की जाएँगी। The kill a tiger, to kill a tiger, ये निशा पाहुजा की डॉक्यूमेंट्री फ़िल्म है। छियानवेवें ऑस्कर में इस डॉक्यूमेंट्री को नामांकित किया गया है। ज्वाला ये नामीबियाई चीता है, भारत में जो कि स्थित है वर्तमान में कुनो नेशनल पार्क में, मध्य प्रदेश में। तीन शावकों को हाल ही में इसने जन्म दिया है। इसके पहले आशा ने भी तीन शावकों को जन्म दिया था। भीष्म परियोजना प्रोजेक्ट भीष्म के नाम से जिसको जाना जाता है, प्रोजेक्ट आरोग्य मैत्री का एक ये हिस्सा है, एक भाग है। अत्याधुनिक स्वदेशी मोबाइल अस्पताल है। इसके तहत जो एड क्यूब या फिर आरोग्य मैत्री क्यूब, ये पोर्टेबल अस्पताल भी कई जगह आपने देखा होगा, कई बार मैंने ज़िक्र कर दिया गांधीनगर में पहले, उसके बाद गुड़गांव में प्रदर्शित किया गया था। अभी हाल ही में दोस्तों ये क्या किया गया कि अयोध्या में अयोध्या में जो राम मंदिर उद्घाटन था, समारोह था, प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम था, उसमें एक व्यक्ति थे, वो काफी बीमार पड़ गए। तो इसी परियोजना के थ्रू, अर्थात एक मोबाइल अस्पताल के थ्रू उनकी जान बचाई गई। ठीक है, तुरंत उनका इलाज किया गया। सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2024 60 पैराशूट फील्ड हॉस्पिटल उत्तर प्रदेश का ये जो हॉस्पिटल है, इसको प्रदान किया गया। विभिन्न राज्यों में आई हुई आपदाओं में इसने भी अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। तो सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2024 60 पैराशूट फील्ड हॉस्पिटल उत्तर प्रदेश को प्रदान किया गया। अनुवादिनी ऐप, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित एप्लीकेशन है। केंद्र सरकार के द्वारा इस एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया है। इसके माध्यम से केंद्र सरकार आठवीं अनुसूची की सभी भाषाओं की अध्ययन सामग्रियों को डिजिटल बनाएगी। तो डिजिटल बनाने की योजना है सभी भाषाओं में उपलब्ध जो भी अध्ययन सामग्री है उनको। क्या नाम है इस ऐप का? अनुवादिनी ऐप। उत्तर प्रदेश गौरव सम्मान 2024 डॉक्टर रितु करिधल श्रीवास्तव काफी चर्चा में थी जब चंद्रयान तीन मिशन सफल हुआ था। क्यों? इस मिशन से ये जुड़ी हुई थी और उत्तर प्रदेश की हैं, तो इनको यह सम्मान दिया गया। इसके साथ ही उद्यमी नवीन तिवारी जो इस वर्ष काफी चर्चा में रहे, इनको, इन दोनों लोगों को उत्तर प्रदेश गौरव सम्मान 2024 से सम्मानित किया गया।
काबो वर्डे अफ्रीकी देश है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा मलेरिया मुक्त इसको घोषित किया गया है। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।